नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने success2u YouTube channel में। दोस्तों, आप सभी की एग्जाम से संबंधित आज की तीन बड़ी खबर निकल के आ रही हैं जो कि आप सभी की परीक्षा से रिलेटेड है। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा, जिससे आप लोग घर बैठे इस समय लॉकडाउन में टाइम टू टाइम एग्जाम से लेकर कोई सूचना है तो आप लोग अपडेट रहें। एग्जाम कब होंगे, रिजल्ट कब आएगा, मूल्यांकन कब हो, इस इस तरह की सारी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलेंगी। तो आज इसी तरह की तीन बड़ी खबरें एग्जाम को लेकर हैं, तो एक एक करके हम तीनों बड़ी खबरें बताएंगे। इससे पहले मैं आपको बता दूं यार, सब्सक्राइब करो चैनल को, बेल आइकन प्रेस करो, जिससे आने वाली लेटेस्ट एग्जाम संबंधित खबर सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो सबसे पहले जो बड़ी खबर आ रही है वो आ रही है, तीन बड़ी खबर बताएंगे, लेकिन पहली जो यूनिवर्सिटी का नाम है वो है इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से आ रही है। अलग अदर यूनिवर्सिटी के बारे में आगे हम बात करेंगे, पहली है इलाहाबाद। ये जो सूचना है आज ही की है, ये आज के न्यूज़पेपर में आई है। अगर आपको प्रूफ देखना तो आज का न्यूज़पेपर देख सकते हैं, दैनिक जागरण। और फिलहाल वीडियो के डिस्क्रिप्शन में WhatsApp GROUP का लिंक मिल जाएगा, उस पर ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पर मैं ये डाल दूंगा, तो आप लोग प्रूफ देख लीजिएगा, ठीक है। तो इसमें क्या लिखा है, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से जो भी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट है इलाहाबाद से, वो देखते रहे वीडियो, ठीक है। यहाँ पे लिखा है, पहले आप लोग ऊपर देखिए, लिखा है कि राज्य विश्वविद्यालय की परीक्षाओं पर कोरोना की कुंडली। तो वो तो सभी जितने भी राज्य हैं सभी के ऊपर इसका प्रकोप चल रहा है। देखते हैं इसमें डिटेल में क्या लिखा है, मेन मेन पॉइंट देख लेते हैं हम। यहाँ पर देखो दोस्तों लिखा है, थोड़ा हम सर्किल कर देते हैं, यहाँ पर ध्यान दीजिए, लिखा 18 जुलाई से शुरू हो सकती हैं परीक्षाएं। इलाहाबाद यूनिवर्सिटी कह रही है 18 जुलाई से शुरू हो सकती हैं परीक्षाएं। राज्य विश्वविद्यालय प्रशासन के मुताबिक परीक्षाएं 18 जुलाई से शुरू हो सकती हैं। BA, BSc, BCom तृतीय वर्ष और परास्नातक अंतिम सेमेस्टर की परीक्षाओं के लिए प्रस्ताव तैयार किया है। मंडल के महाविद्यालयों को जानकारी दे दी है, ठीक है। तो ये इलाहाबाद यूनिवर्सिटी कह रही है कि जो भी BA, BSc, BCom के जो थर्ड ईयर के स्टूडेंट हैं उनका एग्ज़ाम 18 जुलाई से कराने का निर्णय लिया जा रहा है, ठीक है। तो I hope आप समझ पा रहे होंगे कि एग्ज़ाम इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का 28 जुलाई से कराने की योजना है। अगली बड़ी खबर देखते हैं कौन सी है। अगली बड़ी खबर मिड सेमेस्टर वालों के लिए देखते हैं, यहाँ क्या लिखा है। मिड सेमेस्टर की परीक्षाएं मंडल के महाविद्यालयों के शिक्षक शिक्षिकाओं में स्वयं कराएंगे। ग्रुप डिस्कशन, मौखिक असाइनमेंट और प्रैक्टिकल पर आधारित होगा। मार्कशीट विश्वविद्यालय भेजना होगा, उसके बाद अंतिम परिणाम विश्वविद्यालय से जारी होगा। ओके, अगला पॉइंट देखते कौन सा है। अगला पॉइंट आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, लिखा है कि ये होगा मूल्यांकन कार्य 6 जुलाई से। ये देखो यहाँ पर लिखा है कि BA, BSc, BCom अंतिम वर्ष की कॉपी का मूल्यांकन कार्य 6 जुलाई से शुरू होगा। इससे परिणाम जारी करने में देरी नहीं होगी। नए शैक्षणिक सत्र 2020-21 को भी प्रभावित होने से बचाने में कामयाबी हासिल होगी। तो जो आप लोगों के एग्ज़ाम हैं, ठीक है, तो 6 जुलाई से मूल्यांकन करने की बात कही जा रही है, क्योंकि जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट उनके कुछ ही, जैसे कि जितने भी सब्जेक्ट होते हैं उसमें कुछ ही सब्जेक्ट बाकी हैं, ठीक है, और जो एग्ज़ाम हो चुके हैं उनका मूल्यांकन स्टार्ट हो जाएगा, जिन पे जो पेपर हो चुके हैं, ठीक है। और यहीं पर और भी बड़ी खबर है, अगर आप इसको डीपली पढ़ना चाहते हो तो बेशक इसे पढ़ लीजिएगा, अच्छी अच्छी इसमें न्यूज़ दी गई है। यहाँ पर लिखा है कि चार जिलों में शुरू हुई परीक्षा में साढ़े तीन लाख में कुल परीक्षार्थी, उसके बाद 18 जुलाई में परीक्षा शुरू कराने की तैयारी में विश्वविद्यालय प्रशासन, और इसी तरह की बड़ी बड़ी खबरें आप पढ़ लीजिएगा आराम से, ठीक है। और यहाँ पर यह भी लिखा है, यही यदि हालात सामान्य रहे तो स्थगित की गई परीक्षा अट्ठाईस अट्ठारह जुलाई से शुरू कर दी जाएंगी। इसके साथ सेमेस्टर परीक्षाएं भी शुरू होंगी। फिलहाल तो लॉकडाउन पर ही सब कुछ निर्भर है। तो ये आज ही की न्यूज़ है, मुझे लगा आप तक इन्फॉर्मेशन करना ज़रूरी, इसलिए मैंने किया। अब हम बढ़ते हैं अगली यूनिवर्सिटी की ओर। तो अगली बड़ी खबर जो आज की आ रही है वो आ रही है रोहिलखंड विश्वविद्यालय से, ठीक है। तो जो रोहिलखंड विश्वविद्यालय के स्टूडेंट है, यानी कि महात्मा ज्योतिबा फूले के, तो वो ध्यान दीजिए, उनके लिए खबर आ रही है। इसमें बताया जा रहा है कि रोहिलखंड विश्वविद्यालय में 18 से मूल्यांकन काम कॉमर्स से होगी शुरुआत, यानी कि रोहिलखंड विश्वविद्यालय में जो भी परीक्षाएं हो चुकी हैं, ठीक है, B A B S C B com की, उनकी जो मूल्यांकन है वो 18 जुलाई से शुरू हो सकती है, ठीक है। सबसे पहले जो मूल्यांकन होगा वो कॉमर्स का होगा। तो I hope आप लोग समझ पा रहे होंगे कि जब मूल्यांकन शुरू हो जाएगा, जो भी परीक्षा हो चुकी है, बहुत सारी नहीं हुई है उनकी बात नहीं कर रहे, जो हो चुकी है उनका मूल्यांकन, तो जल्द ही रिजल्ट भी आएगा अगर का स्टार्ट हो जाएगा कॉपी का चेकिंग यानी कि मूल्यांकन। अब हम बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की ओर। और हाँ, अगर इसे डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो आप आराम से पढ़ लीजिएगा, इसमें पूरा समझाया गया है फिलहाल, ठीक है। हम बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की ओर। दोस्तों जो अगली बड़ी खबर है वो कानपुर यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट के लिए है। तो जो कानपुर के यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं उनको मैं बता दूं कि जो उनका एंट्रेंस एग्जाम के जो फॉर्म फिलअप होते हैं उनके लिए सूचना है, एंट्रेंस एग्जाम वालों के लिए, कानपुर कानपुर यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट के लिए। तो यहाँ पर लिखा है online entrance form submission start उनतीस अप्रैल दो हज़ार बीस जो स्टार्ट हो चुका था, उसकी जो लास्ट डेट है वो 25 मई है। तो आप लोग इसे ध्यान में, माइंड में रिमाइंड कर लीजिए, जिससे आप लोगों को ध्यान रहे कहीं डेट निकल ना जाए, ठीक है। तो आप लोग ध्यान दीजिएगा, ओके। तो अगर आप इसका डिटेल में जानना चाहते हैं तो यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर जा सकते हैं कानपुर, वहाँ पर आपको मिल जाएगा, ये सब आप लोग वहाँ देख सकते हैं। लास्ट डेट 25 मई है, नहीं बाद में आप लोग बोलने लगे कि सर इंट्रेंस एग्ज़ाम की जो ऑनलाइन फॉर्म फिलअप की डेट थी चली गई, आपने बताया नहीं, तो मैंने बता दिया, आपको इन्फॉर्मेशन कर दिया, जिससे लोग आप एग्ज़ाम से संबंधित पल पल की जो भी खबर आए उससे आप लोग अपडेट रहें घर बैठे, ठीक है। यही मेरा मेन मोटिव है। अब आपको लगता है कि मैंने, अगर आप जो मैंने वीडियो में यूनिवर्सिटी के बारे में बताया, अगर आपकी यूनिवर्सिटी इसमें नहीं है तो कमेंट में आप अपनी यूनिवर्सिटी का नाम दे सकते हैं। हम नेक्स्ट वीडियो में आपके भी यूनिवर्सिटी से कोई एग्जाम को लेकर सूचना आएगी तो आप तक ज़रूर प्रोवाइड करेंगे, क्योंकि सुबह भी मैंने दो यूनिवर्सिटी के बारे में डिस्कस किया था, तीन यूनिवर्सिटी की ये यानी पाँच यूनिवर्सिटी हो चुकी। अब आप लोग अदर यूनिवर्सिटी के कमेंट कोई करिए तो हम उस पर एग्जाम को लेकर कोई सूचना है तो आप तक प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। तो हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एग्जाम संबंधित अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।